अगर किसी को खुद के प्रदेश के सीम से मिलने भर की मांग पर थपड़ रसीद हो जाएं तो सोचिये कि सरकार का अभिमान किस इस्तर पर है ये विडियो उत्तर प्रदेश के शाह जहापूर का है जहाँ पुलिस विभाग के बड़े अफसरों की मौजूदगी में आशा वरकर्स को पीटा जा रहा है कसूर सिर्फ इतना है कि उन्होंने सीम योगी से मिलने की मांग की थी अब मट के मठादीश से सीम बने योगी आधितुनाद से मिलने के लिए प्रोटोकॉल इतना सख्त था कि पुलिस ने आव देखा नताव और बरसा डाले तमाचे शाह जहापूर में आशा वरकर्स पर थपड बरसाती ये खाकी वर्दी उस यूपी पुलिस की है जिसके एक कप्तान सहा भत्या के आरोप में एक लाग के इनामी है उत्तरपदेश पुलिस की ये वीरता अगर राजपत पर दिख जाती तो इसको साथ तोपों की सलामी दी जाती जिन लोगों पर थपड बरसाए गए हैं वो यूपी में कोरोना के वक्त आम आदमी के घर जाकर स्क्रीनिंग करती रही हैं दमाय बाटती रही हैं लोगों की मदद करती रही हैं अब इन ही लोगों ने जब वेतन बढ़ाने को लेकर तमाम मागों को सीम के सामने रखने का वक्त मांगा तो पुलिस का थपड नसीब में मिला है आंगनवाडी वरकर्स का कहना है कि वो सीम से मिलना चाहती थी पुलिस का कहना है कि सभी को गिरफतार कर बस में बैठाया गया था और प्रदर्शन रोके जा रहे थे लेकिन पिटाई का जस्टिफिकेशन क्या है न में ये सवाल उठेगा जब नेता भी कुछ लोगों से मिलने जाएंगे